नमस्कार दोस्तों, हम लोगों का प्रश्न है तीन सौ चौवन का अभाज्य गुणनखंड क्या है? तो चलिए तीन सौ चौवन का अभाज्य गुणनखंड निकालते हैं और देखते हैं कि तीन सौ चौवन का अभाज्य गुणनखंड यानी कि प्राइम फैक्टर्स क्या होता है। तो देखिए इस संख्या को कुछ इस प्रकार से यहाँ पर लिख लिया है। अब इस संख्या को अभाज्य संख्या से कटाना होता है। तो जैसा कि हम लोग जानते हैं कि सबसे छोटी अभाज्य संख्या दो होती है। तो चलिए देखते हैं कि यह संख्या दो से कटती है। तो दोस्तों दो से कटने का नियम होता है, यदि जिस भी संख्या की इकाई के अंक, ध्यान दीजिएगा दोस्तों, दो से कटने का नियम होता है जिस भी संख्या की इकाई के अंक जीरो या दो या चार या छः या आठ, यानी हमारा कहने का मतलब है दोस्तों जिस भी संख्या की इकाई के अंक इस अंक में से कोई अंक होगा तो वह संख्या दो से कट जाएगी। तो देखिए इस संख्या की इकाई के अंक यहाँ पर चार है, इसलिए यह संख्या दो से कट जाएगी। तो चलिए इसको दो से कटाते हैं। दोस्तों हमारे साथ आप लोग यहाँ पर प्रॉपर कटाना सीखिएगा। देखिए यहाँ पर पहले तीन है तो यह तीन इस दो से नहीं कटेगा, इसलिए एक बार में दो ले जाएंगे और इस तीन में से इस पाँच के पास एक हासिल चला जाएगा, तो यह तो पंद्रह हो जाएगा। तो यह पंद्रह भी इस दो से नहीं कटेगा, इसलिए सात बार में चौदह ले जाएंगे और इस पंद्रह में से इस चार के पास एक हासिल चला जाएगा, तो यह तो चौदह हो जाएगा। तो अब यह चौदह इस दो से सात बार में कट जाएगा क्योंकि दो सते चौदह होता है। देखिए दोस्तों यहाँ पर एक सौ सतहत्तर आ गया। तो देखिए यह जो संख्या है इसका इकाई के अंक यहाँ पर सात है, इसलिए अब यह संख्या दो से नहीं कटेगी। तो अब हम देखेंगे कि यह संख्या तीन से कटेगी। तो दोस्तों तीन से कटने का नियम होता है जिस भी संख्या के अंकों का योग यदि तीन से कट जाता है तो वह संख्या भी तीन से कट जाती है। तो चलिए इस संख्या के अंकों को जोड़ते हैं और देखते हैं कि क्या तीन से कटता है। तो देखिए इस सात में इस सात को जोड़ेंगे तो चौदह होगा और चौदह में इस एक को जोड़ेंगे तो पंद्रह होगा। तो पंद्रह जो संख्या है वह तीन से कट जाती है, इसलिए एक सौ सतहत्तर जो यह संख्या है यह भी तीन से कट जाएगी। तो चलिए इसको तीन से घटाते हैं। दोस्तों देखिए यहाँ पर पहले एक है तो यह एक इस तीन से छोटा है, इसलिए इस सात को ले लेंगे। तो एक और सात मिलकर सत्रह हो जाएगा। तो सत्रह तो तीन से नहीं कटेगा, इसलिए पाँच बार में पंद्रह ले जाएंगे और इस सत्रह में से इस सात के पास दो हासिल चला जाएगा, तो यह तो सत्ताईस हो जाएगा। तो यह सत्ताईस इस तीन से नौ बार में कट जाएगा क्योंकि तीनावा सत्ताईस होता है। यहाँ पर उनसठ आ गया, तो उनसठ एक अभाज्य संख्या है, इसलिए उनसठ को उनसठ से कटा देंगे तो यह एक बार में कट जाएगा। अब दोस्तों कुछ इस प्रकार से हम यहाँ पर लिखेंगे तीन सौ चौवन बराबर। देखिए दोस्तों तीन सौ चौवन जो यह संख्या है एक बार दो से कटा है और एक बार तीन से कटा है और एक बार उनसठ से कटा है। तो इन सभी को यहाँ पर गुणे के रूप में लिखेंगे, दो गुणे तीन गुणे उनसठ। तो दोस्तों जो यह आ गया ना, यही इस तीन सौ चौवन का अभाज्य गुणनखंड यानी कि प्राइम फैक्टर हो गया।